कोई भी प्रोसेसिंग है जो कि आपको एक दो घंटे के लिए कंप्यूटर चालू रखना है, लैपटॉप चालू रखना है और वो बंद होना चाहिए। So go and shut down command यहाँ पे दे दो। तो मैं चाहता हूँ इसे command prompt के जरिए हाइड करना, जिसे मैं command prompt के जरिए शो कर सकूँ, राइट। तो मैं यहाँ पे command prompt ओपन करूँगा, थोड़ा सा राइट में लेता हूँ, इसको मैं हाइड करके दिखाता हूँ। वीडियो में आगे क्या आने वाला है ये तो आपको पता चला। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो ये डॉस की कूल कमांड जानने के लिए, अपने आप को थोड़ा सा एक्सपर्ट बनाने के लिए कंप्यूटर के अंदर, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। सीधी बात, नो बकवास, complete technology चैनल पर मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. Command number one, लेकिन ये कमांड बताने से पहले ये command prompt हमारे कंप्यूटर में कैसे स्टार्ट होता है ये तो मैं आपको बता दूं। करना क्या है, सिंपल है, दो तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। एक तो आप विंडोज़ ई प्रेस कीजिए, विंडोज़ ई प्रेस करने के बाद फाइल एक्सप्लोर आ जाता है और ऊपर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है एड्रेस बार, इसमें क्लिक कीजिए। जैसे this PC दिखाई दे रहा है, यहाँ पे बस cmd टाइप कीजिए। Windows E file explorer open होगा, उसके अंदर आपको एड्रेस बार में क्लिक करना है, cmd टाइप करके एंटर करना है। यहाँ पे आ चुका है, मैं इसे क्लोज करता हूँ। और दूसरा तरीका होता है cmd स्टार्ट करने का, दूसरा भी तरीका आपको बता देता हूँ। स्टार्ट और आर, यानी कि विंडो बटन कीबोर्ड पे जो होता है उसे प्रेस करके आर प्रेस करना है साथ में, और इस रन कमांड में आपको cmd टाइप करना है। ये तरीके से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं और आपके सामने ये cmd विंडो आ चुकी है, राइट, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे मुझे कमांड देनी है। सबसे पहले कूल कमांड है शटडाउन की कमांड। अब बोलोगे शटडाउन तो हम स्टार्ट में जाके भी कर सकते हैं, लेकिन ये शटडाउन थोड़ा सा अलग है, अतरंगी है। बेसिकली ये शटडाउन एक रिमोट शटडाउन की तरह है। मतलब एग्जांपल ले लो, जैसे आपको पता होगा कि आपके पास टीवी रिमोट में टाइमर करके ऑप्शन रहता है। आप टीवी देखते देखते सो जाते हो तो आपको लगता है टीवी ऑटोमेटिक बंद होना चाहिए, तो आप एक घंटा या दो घंटे के बाद टाइमर लगा देते हैं। तो वैसे ही हम टाइमर लगा सकते हैं कंप्यूटर के लिए। लेकिन आपका यहाँ पे सवाल रहेगा कि भाई ये टाइमर की ज़रूरत क्या है। एग्जाम्पल ले लो ना, आपने कोई डाउनलोड के लिए रखा है और आपको लगता है कि यार ये एक दो घंटे के बाद ही डाउनलोड होने वाला है और मैं सिस्टम पे उस टाइम पे नहीं रहूँगा, तो उस टाइम पे आप ये कमांड देके रखोगे, एक दो घंटे के बाद ऑटोमेटिक कंप्यूटर बंद हो जाए। कोई भी प्रोसेसिंग है जो कि आपको एक दो घंटे के लिए कंप्यूटर चालू रखना है, लैपटॉप चालू रखना है और वो बंद होना चाहिए। So go and shut down command यहाँ पे दे दो। बेसिकली कंप्यूटर के लिए ये यूज़ करो, लैपटॉप के लिए कुछ लोग तो शट डाउन ही नहीं करते, राइट। तो इसलिए यहाँ पे आपको कमांड क्या देनी है, यहाँ पे देख सकते हैं मैं टाइप कर रहा हूँ shut down minus S space minus T. याद रखिए shut down space minus S space minus T space और सेकेंड्स यहाँ पे दे दो, S for seconds, T for time, और यहाँ पे एस फॉर सेकेंड्स जो है बेसिकली इसकी जगह आप मिनट भी यूज कर सकते हैं। तो ये मैंने टाइमर दे दिया और एंटर कर दिया। जैसे मैंने टाइमर एंटर कर दिया, system shutdown has already been schedule. Already वो बता रहा है कि भाई कुछ टाइम स्केड्यूल करके रखा है इसमें। तो एक काम करते हैं, पहला जो स्केड्यूल किया है उसे हम कैंसिल कर लेते हैं। तो कैंसिल कैसे करेंगे, शटडाउन माइनस ए, यहाँ पे अगर मैं टाइप करूँगा तो पहला जो मैंने टाइमर लगाया हुआ है, अभी मैंने पहले से टाइमर लगाया था, तो वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो ये कैंसिल हो जाएगा इससे। और यहाँ पे आपको पॉपअप भी आ जाएगा। बेसिकली अभी मेरे केस में नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ पे एक पॉपअप आएगा कि भाई लॉग ऑफ कैंसिल करके।
अब यहाँ पे दोबारा मैं टाइमर लगाना चाहता हूँ तो वो वही कमांड मैं दोबारा लूँगा। अब ऊपर की कमांड दोबारा टाइप करने की ज़रूरत नहीं है आपको, याद रखिए अप एरो प्रेस करोगे तो यहाँ पे डायरेक्टली ऊपर की कमांड आ जाएगी। अप अप एरो प्रेस करोगे, जितने भी ऊपर पहले कमांड दी वो आ जाएगी। तो यहाँ पे मैंने अप एरो प्रेस किया है, shut down minus S minus T enter, and ये कमांड सक्सेसफुल हो गया। यहाँ पे कोई एरर नहीं आ गया। और यहाँ पे भी एक पॉपअप आता है, अब इस केस में अभी क्यों नहीं आ रहा है पता नहीं रिकॉर्डिंग करते समय, बट यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है। बेसिकली रिकॉर्डिंग की वजह से शायद नहीं दिख रहा होगा, लेकिन आपके केस में यहाँ पे पॉपअप आएगा कि भाई ये लॉग ऑफ होगा एक घंटे के बाद। तो जो भी टाइमर आपको लगाना है एक घंटे के बाद ये शट डाउन होने वाला है बेसिकली। सो ये है हमारी पहली कूल कमांड, राइट। अब बढ़ते हैं डॉस की कूल कमांड नंबर टू की तरफ। अब क्या होता है ना दोस्तों, हमने हमारे कंप्यूटर में ढेर सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल किए होते हैं और उन सभी की लिस्ट अगर मैं डॉस के जरिए देखना चाहता हूँ तो ये कूल कमांड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइप क्या करना है, W M I C, W M I C type करने के बाद यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप करना है, उसके बाद गेट नेम, इस तरह से यहाँ पे टाइप करना है। याद रखिए गेट नेम में यहाँ पे स्पेस होगा। और अब जब आप एंटर करोगे थोड़ा टाइम लेगा यहाँ पे लोड होने के लिए, लेकिन लोड होने के बाद सारे प्रोग्राम की लिस्ट यहाँ पे वो आपको बताएगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे के सारे इंस्टॉल प्रोग्राम की लिस्ट आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे लोड हो चुकी है, राइट। मैं स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे आप देख पाएंगे सारे प्रोग्राम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। अब नेक्स्ट कमांड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट कूल कमांड नंबर थ्री, वो है हेल्प। मुझे सारे कमांड जानने हैं कि मैं कौन कौन से कमांड यूज़ कर सकता हूँ डॉस के अंदर, तो मैं बस डॉस में हेल्प लिख दूंगा। यहाँ पे हेल्प जैसे मैं टाइप करूँगा सारे कमांड यहाँ पे दिखाई देंगे। क्या बात है, सारे के सारे कमांड यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आप यहाँ पे इनका इस्तेमाल कर सकते हैं डॉस के अंदर। लेकिन इन सारे कमांड्स को मैं नोटपैड में लेना चाहता हूँ, ये जो कमांड्स है मेरे स्टडी के लिए मैं नोटपैड में लेना चाहता हूँ। तो नेक्स्ट हमारी कमांड उसी के लिए है, कूल कमांड नंबर फोर, जो कि है इन सारे कमांड को हम कॉपी कर सकते हैं क्लिपबोर्ड के अंदर। तो करना क्या है, जो भी आपको जिस कमांड का टेक्स्ट कॉपी करना है उस कमांड का नाम पहले लिखना है। जैसे हेल्प कमांड का मुझे टेक्स्ट कॉपी करना है क्लिपबोर्ड के अंदर, तो हेल्प लिया, हेल्प के बाद स्पेस देंगे, एक पाइप देना है, पाइप मतलब वर्टिकल लाइंस, पाइप का सिंबल यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पाइप दिया मैंने। और पाइप देने के बाद स्पेस देके आपको लिखना है आगे क्लिप। जैसे इतना ही लिखोगे आप, ये कॉपी हो चुका है। अब आपको कैसे पता चलेगा ये कॉपी हुआ है कि नहीं, ये ऊपर के जो है ना टोटल जो कमांड से वो कॉपी है। लेकिन अगर मैं इसे देखना चाहता हूँ तो मैं एक काम करता हूँ, नोट पैड ओपन कर लेता हूँ। नोट पैड में मैं कंट्रोल वी दबा दूंगा, पेस्ट, ये देखिए, या फिर राइट क्लिक करके पेस्ट कर सकते हैं। सारे कमांड्स यहाँ पे आ चुके हैं जो कि है हेल्प के अंदर है। आप किसी भी कमांड का टेक्स्ट कॉपी कर सकते हैं, पहले वो कमांड आपको लिखना है, बाद में आपको स्पेस देके पाइप देना है, फिर स्पेस देके क्लिप लिखना है, दैट्स इट. ये थे हमारे कूल कमांड नंबर फोर। अब बढ़ते हैं कूल कमांड नंबर फाइव की तरफ। अब ये काफी इंटरेस्टिंग कमांड है। जैसे मुझे लगता है कि यार ये जो ब्लैक बैकग्राउंड और व्हाइट टेक्स्ट दिख रहा है इतना कूल नहीं लग रहा है, मुझे थोड़ा सा हैकिंग टाइप का चाहिए, तो मैं इसका कलर बदल सकता हूँ। करना क्या, आपको सिंपल कमांड लिखना है हेल्प कलर। यहाँ पे बस हेल्प कलर आप जैसे लिखोगे कमांड में तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है भैया ज़ीरो मतलब ब्लैक, वन मतलब ब्लू, टू मतलब ग्रीन। तो मुझे ग्रीन ठीक लगता है, ग्रीन जैसे हैकर लोग यूज़ करते हैं, या फिर आप ब्लू यूज़ करना चाहते हैं, कोई भी है। तो आप बस यहाँ पे क्या करोगे, क्या करोगे अभी आपने ये तो लिया है, अब आप टाइप करोगे कलर और कलर के आगे टाइप करोगे टू, तो ये ग्रीन में आ जाएगा। कलर टाइप करो, आप थ्री टाइप करो, ये देखिए ब्लू में आ गया। तो आप जैसे चाहते हैं वैसे आप कर सकते हैं। यहाँ पे बस कलर जाओ, कलर फोर, ओह रेड में आ गया। तो आपको लगता है वो कलर दो, जैसे हैकर लोग ज़्यादातर ग्रीन में रखते हैं तो कलर टू में ये ग्रीन में इंटरेस्टिंग लग रहा है, राइट। तो इस तरह से आप यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हैं आपके command prompt के अंदर जो टेक्स्ट आता है इस कमांड की मदद से। सो कुल कमांड नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। अब अब मैं अगर यहाँ पे हेल्प प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, ये कमांड में लिखता हूँ, देखिए हेल्प प्रॉम्प्ट डायरेक्टली मैं कमांड लिख के दिखाता हूँ, बाद में एक्सप्लेनेशन बताता हूँ। तो ये बता रहा है कि भाई एंड के लिए, एम परसेंट के लिए क्या आप यहाँ पे यूज़ करोगे। यहाँ पे आपको डॉलर ए यूज़ करना है, फिर उसके बाद डॉलर बी ये दिखाई दे रहा है पाइप के लिए, डॉलर सी लेफ्ट पैरेंथिस के लिए। तो यहाँ पे आपको प्रॉम्प्ट कमांड के लिए क्या क्या इस्तेमाल करना है वो बताया गया है। अब इसी का एक इस्तेमाल करके मैं आपको बताता हूँ सिंपली, जो कि है हमारा next prompt command, prompt command number seven, जिसमें मैं प्रॉम्प्ट टाइप करूँगा। प्रॉम्प्ट के आगे सपोज मैं मेरा नाम टाइप करता हूँ, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, नाम टाइप कर रहा हूँ मेरा, और नाम टाइप किया, प्रॉम्प्ट नाम टाइप करने के बाद मैं एंटर करता हूँ। तो यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है ये देखिए, जो पाथ आ रहा था बेसिकली सी ड्राइव यूज़र वगैरह, उसकी जगह भी मेरा नाम आ रहा है। लेकिन मैं चाहता हूँ यार मेरे नाम के बाद यहाँ पे जो साइन है ना ग्रेटर देन का, वो चाहिए। तो ग्रेटर देन साइन के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ पे आकर देखो, ग्रेटर देन साइन के लिए डॉलर जी इस्तेमाल किया जा रहा है, राइट। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको ग्रेटर देन साइन इस्तेमाल करना है तो डॉलर जी इस्तेमाल करो। तो चलिए वही कमांड दोबारा मैं लूँगा, तो मैं अप एरो प्रेस करूँगा, प्रॉम्प्ट सतीश ढवळे, और यहाँ पे मैं डॉलर जी प्रेस करूंगा। इस तरह से डॉलर जी आप टाइप करोगे, एंटर करोगे, तो अभी आपको दिखाई दे रहा है ग्रेटर देन साइन यहाँ पे आ रहा है। तो आपको ये भी पता चला कि भाई यूआरएल में अपना नाम यहाँ पे कैसे ऐड कर सकते हैं, और साथ ही में यहाँ पे ये जो प्रॉम्प्ट कमांड है उनका इस्तेमाल कैसे हम कर सकते हैं, ये भी मैंने आपको यहाँ पे आइडिया दे दिया है। और नेक्स्ट कूल कमांड यानी कि कूल कमांड नंबर एट में मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे ऊपर आपको क्या दिखाई दे रहा है टाइटल में, देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से कुछ नाम दिखाई दे रहा है ना, तो ये टाइटल भी हम बदल सकते हैं। बस आपको लिखना क्या है, यहाँ पे आपको टाइटल ये कमांड देना है। टाइटल के बाद आपको जो कमांड देना है, जैसे मैं हूँ हैकर, राइट, या आप लिख सकते हैं I am system hacker. तो यहाँ पे मैंने लिखा है टाइटल में मैं हूँ हैकर, एंटर करता हूँ, ऊपर देखिए मैं हूँ हैकर, क्या बात है, टाइटल चेंज हो गया। तो इस तरह से कुछ इंटरेस्टिंग कमांड देके आप इसको command prompt को पूरा चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं टाइटल बदलना है, यहाँ पे आप चाहते हैं इसका यूआरएल बदलना है, सारी चीज़ें यहाँ पे आप बदल सकते हैं, जो कि मैंने आपको दिखाई इन कूल कमांड की मदद से। अब अपनी जितनी भी कमांड दी उन सभी को अगर आप एक एक करके देखना चाहते हो तो अप एरो से आप देख सकते हैं, ये तो मैंने आपको बताया, राइट। लेकिन यहाँ पे आप सभी को एक साथ देखना चाहते हो तो एफ सेवन बटन प्रेस कीजिए और जितनी भी कमांड हमने इस्तेमाल की है ना यहाँ पे सारी की सारी कमांड यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। आप जो भी कमांड रिपीट करना चाहते हैं यहाँ पे जाकर उस कमांड को एंटर कर सकते हैं। डायरेक्टली एंटर करेंगे तो वो कमांड आपको दोबारा दिखाई देगी, दोबारा आ जाएगी मतलब बेसिकली। तो आप एफ सेवन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक काफ़ी कूल इंटरेस्टिंग है ये शॉर्टकट कीज, और जिसकी मदद से आपको सारी की सारी कमांड एक साथ दिखाई दे दी दोस्तों। और अब हम बढ़ने वाले कूल कमांड नंबर टेन, जो कि हमारे आखिरी कमांड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी यूजफुल है, बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे मैं सिटी फोल्डर मैंने डेस्कटॉप पे रखा है और यहाँ पे इस फोल्डर के अंदर एक फाइल है, इसे मैं हाइड करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, इसमें मैं राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा और यहाँ से जाकर हाइड करते, लोग यहाँ से हाइड करते। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, प्रॉब्लम ये होता है कि ये अगर आप फाइल में जाकर शो फोल्डर्स एंड फाइल करेंगे तो ये शो भी हो जाता है। तो मैं चाहता हूँ इसे command prompt के ज़रिए हाइड करना, जिसे मैं command prompt के ज़रिए शो कर सकूँ, राइट। तो मैं यहाँ पे command prompt ओपन करूँगा, थोड़ा सा राइट में लेता हूँ, इसको मैं हाइड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं पुरानी सारी कमांड्स क्लियर कर देता हूँ। पहले C L S clear, C L S मतलब क्लियर स्क्रीन, पूरी की पूरी स्क्रीन धो डाली, क्लियर कर दी। यहाँ पे मैं कमांड टाइप करूंगा एट्रीब, मैं कैपिटल में टाइप कर रहा हूँ, उसके बाद एट्रीब के बाद स्पेस प्लस एच दूंगा, फिर उसके बाद स्पेस प्लस एस दूंगा, उसके बाद स्पेस प्लस आर दूंगा। Attrib space H plus H, याद रखिए, space plus S plus space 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 plus R, ये कहना है मुझे। और उसके बाद आप यहाँ पे आपकी फाइल का नाम लिखेंगे। लेकिन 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 अगर यहाँ पे मैं फाइल का नाम लिखता हूँ A B C dot T X T, तो यहाँ पे फाइल नॉट फाउंड आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका रीज़न है हमारी फाइल कहाँ पे है वो भी हमें यहाँ पे लोकेट करना पड़ेगा। अब ये फाइल कहाँ पे है, लोकेट कैसे करेंगे, तो इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करके जब आप इसकी प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं तो यहाँ पे आपको डिटेल्स में पता चल जाता है, डिटेल्स में आपको या फिर सिक्योरिटी में भी पता चल जाएगा। आपको यहाँ पे उसका पाथ दिखाई देगा। ये देखिए C drive users user desktop city, zoom करता हूँ मैं, कहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, तो यहाँ पे जाकर ही ये हाइड होगा। तो यहाँ पे मैंने cmd क्लोज करके रीओपन किया क्योंकि हमारा पाथ वापस यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए। अभी हमारे पास पाथ आ चुका है सी ड्राइव यूजर्स और यूजर। अगर आपके पास कोई भी पाथ है यहाँ पे, याद रखिए कोई भी पाथ में अगर आपको जाना है, कोई भी फोल्डर से बाहर आना है तो याद रखना है सी डी डॉट डॉट, ये कमांड पहले याद रखो। ये देखिए C D dot dot enter कीजिए, आप ये यूजर फोल्डर से बाहर आ चुके हैं। और इस फोल्डर में वापस जाना है C D space user, right, C D space user. अब इसके अंदर तो ये फाइल नहीं है यूजर के अंदर, ये डेस्कटॉप पे फाइल है। तो डेस्कटॉप कहाँ पे C D space desktop, desktop user में है ना, तो सी डी स्पेस डेस्कटॉप। ये देखिए अब आपको दिखाई दे रहा है कि हम डेस्कटॉप के ऊपर आ चुके हैं। अब C D space C T, C T क्यों? क्योंकि ये सिटी फोल्डर है उसके अंदर, ये देखिए मैंने पाथ भी आपको दिखाया था। प्रॉपर्टीज़ में जाइए, सी ड्राइव, उसके अंदर यूज़र, उसके अंदर यूजर्स, उसके अंदर यूज़र, फिर उसके बाद डेस्कटॉप, फिर सिटी, ये फोल्डर है। तो ये पाथ हम आ चुके हैं पूरा का पूरा। इस तरह से पाथ आने के बाद यहाँ पे आप क्या करोगे, एट रीब, क्या टाइप करना है आपको, एट रीब, एट रीब के बाद यहाँ पे सेम कमांड प्लस क्या था, H space plus S space plus R, और उसके बाद फाइल का नाम A B C dot T X T, tan tan. आप बोलोगे फाइल तो गायब नहीं हुई, लेकिन फाइल आप देखोगे तो थोड़ी सी धुंधली हो चुकी है। और यहाँ पे क्लिक करो, राइट क्लिक करो और यहाँ पे इसे रिफ्रेश करो। रिफ्रेश करने के बाद ये फाइल गायब। अब यहाँ पे show hidden file and folder भी किया तो भी ये शो नहीं होगा। तो इसको शो कैसे करना है, यहाँ पे यही कमांड देना है, लेकिन जहाँ पे आपने प्लस यूज़ किया ना, थोड़ा सा पीछे आ जाते, जहाँ पे मैंने प्लस यूज़ किया है वहाँ पे हम माइनस लगा देंगे दोस्तों, माइनस, ये रहा माइनस और एंटर। एंटर करने के बाद वो फाइल वहाँ पे दिखाई देगी। क्या बात है, राइट। तो ये याद रखो, लेकिन वो फाइल कौन से लोकेशन में, उस लोकेशन में आपको जाना पड़ेगा। जैसे डी ड्राइव में है वो फाइल, तो डी कोलन लिखिए, एंटर कीजिए।
राइट। सी ड्राइव में सी कॉलन लिखिए, एंटर कीजिए। डी ड्राइव में डी कॉलन एंटर। तो डी ड्राइव में जाकर कौन से फोल्डर में सी डी स्पेस फोल्डर का नाम लिखिए, जो भी फोल्डर है उसका नाम यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। उसी के बाद उस फोल्डर में जाकर ही उस फाइल को आप हाइड अनहाइड कर सकते हैं। दैट्स इट गाइज. तो ये थी दस कमांड, इंटरेस्टिंग लगी होगी और ऐसी कुछ चीज़ें सीखनी है, आपको लगता है कि मेरी टीचिंग स्टाइल आपको अच्छी लग रही है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे एप्लीकेशन की लिंक है। साथ ही में दस कमांड की पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो मेरे एप्लीकेशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद होम टैब के अंदर स्टडी मटेरियल नाम का एक ऑप्शन मिलेगा। याद रखिए होम टैब के ऊपर ही स्टडी मटेरियल नाम का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप कीजिए। उसके अंदर आपको YouTube channel practice file folder मिलेगा, उसके अंदर complete technology चैनल का एक फोल्डर मिलेगा और उसी के अंदर ये Practice Files आपको मिल जाएगी डॉस कमांड्स की। वहाँ से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं सारे कमांड्स को। और अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो आप मेरा कोर्स भी खरीद सकते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर का, या फिर बाकी सारे भी कोर्सेज भी मेरे एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है, जो कि बहुत कम फीस में घर बैठे बैठे Certificate के साथ कोर्सेज आप सीख सकते हैं। सारी चीज़ें मैंने एप्लीकेशन में मेंशन की है, जो भी है कोर्स से रिलेटेड आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड। तो ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, सीखते रहिए, सिखाते रहिएगा। Bye bye.